हेलो एवरीवन तो आज हम बनाएँगे बहुत सारे झाग वाली और मार्केट जैसी कॉफ़ी की रेसिपी घर पर। और इस कॉफ़ी को बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत भी नहीं है और इसको बीट करने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि हम इसको एक ट्रिक के साथ बनाएँगे जिससे आपकी कॉफ़ी जो है वो बहुत जल्दी बीट हो जाएगी और बहुत सारा झाग बनेगा इसमें। तो आइए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो कॉफ़ी को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैं एक कप ले लूँगी। तो ये कॉफ़ी मग है और यहाँ पर मैं लूँगी कॉफ़ी का ये पाउच। तो इसमें से मैं दो चम्मच कॉफ़ी के ले लूँगी। तो आप चाहें तो ज़्यादा कॉफ़ी को भी बीट करके रख सकते हैं और दो से तीन दिन फ्रिज में रखकर उसका यूज़ कर सकते हैं। और अब इसमें मैं डाल दूँगी तीन से चार चम्मच शुगर। तो शुगर जो है वो कॉफ़ी में थोड़ी सी ज़्यादा यूज़ होती है, इसलिए मैंने डबल चीनी का यूज़ किया है। और अब इसमें मैं डाल दूँगी दो चम्मच बिल्कुल बॉईल किया हुआ पानी, बहुत ज़्यादा गर्म पानी है ये। और इस पानी की हेल्प से हम अब कॉफ़ी को बीट करेंगे। तो गर्म पानी से जो हमारी कॉफ़ी होती है वो बहुत जल्दी बीट होती है। तो अब मैं इसको बीट करूँगी। इसको बीट करने में हार्डली पाँच मिनट लगेंगे क्योंकि गर्म पानी डालने से जो कॉफ़ी है वो फटाफट से बीट होती है। लेकिन जब आप पानी डालें तो ध्यान रखें कि आपको बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है, बिल्कुल एक या डेढ़ चम्मच ही डालना है। इतनी कॉफ़ी में मैंने एक या डेढ़ चम्मच डाला है। अगर आप कॉफ़ी जो है वो ज़्यादा क्वांटिटी में बीट कर रहे हैं तो अकॉर्डिंगली आप उतना पानी ले लें कि जिससे हमारी जो कॉफ़ी है वो गीली हो जाए, बीट करने के लिए गीली हो जाए। तो ये देखिए जो हमारी कॉफ़ी है वो बीट होना शुरू हो चुकी है, इसका कलर जो है वो हल्का हल्का चेंज होना शुरू हो गया है। तो इसी तरीके से मैं इसको दो से तीन मिनट तक और बीट करूँगी। तो कॉफ़ी को फटाफट से बीट करने का यही ट्रिक है कि आप उसको उबलते हुए गर्म पानी में बीट करें, लेकिन पानी डालते हुए ध्यान रखें कि हमें हल्का सा पानी डालना है कॉफ़ी के अंदर, बिल्कुल हल्का सा, जिससे हमारी कॉफ़ी और चीनी गीली हो जाए। अगर आप ज़्यादा पानी डाल देंगे तो कॉफ़ी को बीट होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और अगर आप इसको ठंडे पानी में बीट करेंगे तो कॉफ़ी जो है बीट होने में बहुत ही ज़्यादा टाइम लगाएगी और ये अच्छे से बीट भी नहीं होगी। तो आप देख सकते हैं कि कॉफ़ी जो है बीट होना शुरू हो चुकी है, इसका कलर एकदम से चेंज हो चुका है, लाइट हो चुका है। लेकिन अभी मैं इसको दो से तीन मिनट के लिए और बीट करूँगी। तो जब भी आपका कॉफ़ी बनाकर पीने का मन करे तो आप इस तरीके से कॉफ़ी को बीट करें और उसके बाद इसको बनाएं। बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार लगती है ये कॉफ़ी। तो इसमें मैं एक चम्मच उबलता हुआ गर्म पानी और ऐड करूँगी, जिससे कॉफ़ी बहुत अच्छे से बीट हो जाएगी और जब हम कॉफ़ी बनाएंगे तो वो जो झाग है बहुत अच्छे से आएगा, क्योंकि इसको इस तरीके से बीट करने से जो हवा है कॉफ़ी के अंदर भर जाती है और जब हम कॉफ़ी बनाते हैं तो झाग बहुत अच्छे से कॉफ़ी के ऊपर आ जाती है। तो इसको दो से तीन मिनट के लिए मैं और बीट करूँगी।
तो कॉफ़ी जो है हमारी प्रॉपर तरीके से बीट हो चुकी है और अब हम इसको साइड में रख देंगे और अब हम दूध को बॉईल करेंगे। तो यहाँ पर मैं, मुझे दो कप कॉफ़ी बनाने हैं तो मैं दो कप दूध जो है उसको बहुत अच्छे से बॉईल कर लूँगी। तो दूध जो है हमारा बॉईल होना शुरू हो चुका है। इसको मुझे एक से दो उबाले अच्छे से लगवाने हैं और उसके बाद ये कॉफ़ी बनाने के लिए एकदम रेडी हो जाएगा। तो दूध उबल चुका है और गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे। और दूसरी तरफ मैंने एक कॉफ़ी मग ले लिया है और उसमें मैं ऐड कर दूँगी उबलता हुआ गर्म दूध और उसके अंदर हम ऐड कर देंगे बीट की हुई कॉफ़ी। तो जितनी स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी आपको पीनी हो उस, उस हिसाब से आप बीट की हुई कॉफ़ी इसमें ऐड कर दें और बहुत अच्छे से चम्मच की हेल्प से दूध को और कॉफ़ी को मिक्स कर दें। अगर आपको स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी पीनी है तो और कॉफ़ी आप ऐड कर सकते हैं और शुगर भी अगर आपको तेज़ लेनी हो तो आप ऊपर से ऐड कर दें। और साथ ही इसमें मैं ऐड कर दूँगी हल्की सी कॉफ़ी स्प्रिंकल कर दूँगी इसके ऊपर और हमारी एकदम मार्केट स्टाइल बहुत सारे झाग वाली कॉफ़ी जो है बिल्कुल रेडी है। तो इस तरीके से कॉफ़ी की रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और कॉफ़ी को बीट करते हुए जो मैंने आपको टिप्स बताए हैं उनको ज़रूर ट्राई करें और इस रेसिपी को बनाने के बाद मुझे ज़रूर बताएँ कि आपको कॉफ़ी कैसी लगी। और नेक्स्ट टाइम हम मिलेंगे एक और मज़ेदार से वीडियो के साथ। तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank.